आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे बोला है कि a mature sorry a mature male gametophyte is formed from pollen mother cell by one meiotic division, three meiotic division, two mitotic division, both A and C. Okay, तो मैच्योर मेल gametophyte और वी कैन से ये बोल रहा है कि अपना जो मैच्योर पोलन ग्रेन होता है वो पोलन मदर सेल से जब बनता है तो उसमें कितनी डिवीजन्स होती हैं और कौन कौन सी डिवीजन्स होती हैं। ओके, तो अब यहाँ पे मान लेते हैं ये है अपना क्या पोलन मदर सेल। अब पोलन मदर सेल कैसा होता है? डिप्लॉयड होता है। ओके, इसके अंदर होता है मियोसिस वन। मियोसिस वन होगा तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा? डायड मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे एक सेल और यहाँ पे एक सेल। ओके, मियोसिस वन में जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं वो रिड्यूस हो जाते हैं हाफ, तो टू एन से अब इन सेल्स की पोलैरिटी क्या हो जाएगी? हैप्लॉइड। अब यहाँ पे होगा इसके बाद मियोसिस टू। मियोसिस टू अपना सेम होता है किसकी तरह? मियोसिस वन की तरह। तो अब यहाँ पे सिर्फ क्या होगा? लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन, यानी कि सेल का डुप्लीकेशन होगा, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स में कोई रिडक्शन नहीं आएगा। तो फाइनली यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा? टेट्राड मिल जाएगा। ओके, ये यहाँ पे आ गया अपना टेट्राड। ये सारे क्या है? अपने माइक्रोस्पोर्स हैं, माइक्रोस्पोर। ओके, और सारे के सारे कैसे हैं? हैप्लॉइड है। अब इनमें से हम कोई भी एक माइक्रोस्पोर कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे तो सारे फंक्शनल होते हैं। ऐसा नहीं फीमेल की तरह जहाँ पे चार मेगास्पोर में से तीन डिजनरेट कर जाते हैं और एक ही फंक्शनल होता है। यहाँ पे अपने सारे के सारे फंक्शनल है, तो मान लो कि ये अपना क्या है? फंक्शनल माइक्रोस्पोर है। ओके, अब ये कैसा होगा अपना? हैप्लॉइड। इसके अंदर थोड़ा कह सकते हैं वैक्यूलाइजेशन वगैरह हुआ, डिफ्रेंशिएशन वगैरह हुआ, उसके बाद इसमें होता है माइटोसिस। तो इस चीज़ को ध्यान से देखना है, माइटोसिस लिखा है, यहाँ पे लिखा था हमने मियोसिस। तो हमें मिलते हैं दो अनइक्वल साइज्ड सेल्स। ओके, यहाँ पे अपना प्रेजेंट होता है एक ये जो बड़ा वाला सेल है ये है अपना वेजिटेटिव सेल, और इसके साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है एक छोटा सेल स्पिंडल शेप्ड, जैसे कि यहाँ पे हमने ड्रॉ करा है स्पिंडल शेप्ड, ठीक है, और इसके अंदर न्यूक्लियस भी इसका स्पिंडल शेप्ड होता है, इसको हम क्या कहते हैं? जनरेटिव सेल। यहाँ पे ये न्यूक्लियस प्रेजेंट है वेजिटेटिव सेल का। ओके, अब ये अनइक्वल साइज सेल्स हमें क्यों मिलते हैं? क्योंकि जब यहाँ पे माइटोसिस होता है तो स्पिंडल फॉर्मेशन, ठीक है, वो एसिमेट्रिक होता है, जिस वजह से हमें दो अनइक्वल साइज्ड सेल मिलते हैं। आते हैं हम नेक्स्ट स्टेप पे। अब इसके अंदर होगा माइटोसिस सेकंड, ठीक है। सेकंड माइटोसिस अपना स्पेसिफिकली किसके अंदर होता है? जनरेटिव सेल के अंदर। तो जो फाइनल स्ट्रक्चर होता है हमें, ठीक है, अपने पोलन ग्रेन का, वो कुछ इस तरीके का मिलता है। मान लो ये पोलन ग्रेन हो गया, अब इसके अंदर यहाँ पे जो वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस प्रेजेंट था, ठीक है, ये क्या है अपना वेजिटेटिव न्यूक्लियस, यहाँ पे अंदर था अपना जनरेटिव सेल, जनरेटिव सेल है। जनरेटिव सेल में माइटोसिस डिवीजन जब होता है तो वो क्या बना देता है, दो मेल गैमेट्स, ओके, और ये क्या है अपना वेजिटेटिव सेल। तो देखो ये होती है अपनी थ्री सेल स्टेज, ये होती है अपनी ऊपर वाली टू सेल स्टेज, ओके, और ये होता है पार्शियली डेवलप्ड मेल gametophyte और ये होता है fully developed male gametophyte, okay. अब हमसे क्वेश्चन में पूछा था कि फुली डेवलप्ड मेल gametophyte बनने के लिए कितनी डिवीजन का रिक्वायरमेंट है, तो एक बारी क्या हुआ, मियोसिस हुआ, ठीक है, और यहाँ पे दो बारी माइटोसिस हुआ, तो एक माइटोसिस, सॉरी एक मियोसिस और दो माइटोसिस। अगर क्वेश्चन में हमसे पूछता कि पार्शियली डेवलप्ड मेल gametophyte के लिए कितना डिवीजन का रिक्वायरमेंट है, तो एक मियोसिस और एक माइटोसिस, ओके। तो यहाँ पे हमारा कौन कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, एक तो ये करेक्ट है, ठीक है, और एक ये करेक्ट है। तीन मियोटिक डिवीजन नहीं हुई, तो करेक्ट चॉइस क्या हो जाएगा यहाँ पे, option number fourth, both A and C. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।